आज देखेंगे कल। नमस्कार। पेड़ पौधा नेचुरल जैसे प्रकृति आपने कहा है, वो ऐसे व्यवस्था, ऐसे इतिहास कैसे बनाया है जिससे इंसान को जीने में अपनी उस पद्धति से जीने से इंसान की जीविका को एक नई दिशा पे ले जा सके। ऐसा पेड़ पौधे, ऐसे प्रकृति कब बनाया है, कहाँ बनाया है, मैं जानना चाहता हूँ। सबसे पहले संविधान के कानून अनुच्छेद को पारित करना होगा कि धर्म कुलम, धर्म व्यवस्था को पारित करने के लिए। नमस्कार, जोहार, आप देख रहे हैं Ubharta Jharkhand, मैं हूं विश्राम। अब ने देखा थंबनेल कि सरना या आदिवासी धर्म कोड लागू नहीं होगी। हम लोग इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि आखिर लागू नहीं होगी तो कैसे नहीं होगी, आदिवासी का क्या दिक्कत, क्या ऐसे लागू होने में दिक्कत होगी, हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे। शुरू से अंत तक वीडियो को देखते हो, इसके लिए भी धन्यवाद। जब देखते हैं 20 सितंबर, पिछले 20 सितंबर को मानव कला अलग अलग जगह पर अलग अलग समूह द्वारा अपनी मांगों को लेकर के बैनर तले रोड पे उतारे थे और बहुत सारे लोगों ने कोई सरना धर्म चाहिए तो कोई आदिवासी धर्म चाहिए, ऐसे लोगों आज 32 जनजाति कंफ्यूजन में है। यही कंफ्यूजन के बारे में हम लोग थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। हमारे झारखंड, हमारे भारत में परतंत्र लोकतंत्र है और यही तंत्र में लूले लंगड़े छोटे बच्चे हर कोई की बोलने की इजाजत है, बोलने की अधिकार है। तो चलिए शुरू करते हैं। जब देखते हैं आदिवासियों का धर्म, आदिवासियों का धर्म, कोई कहता है सरना धर्म, कोई कहता है आदिवासी धर्म। ऐसा स्थिति में 32 जनजातियों को कंफ्यूजन हो रहा है और कंफ्यूजन इसलिए हो रहा है क्योंकि आदिवासी की समुदाय में दो भाग होने की चांसेस आ रही है। ऐसा में सरकार को देने में थोड़ा विलंब कर सकती है। जब देखते हैं आदिवासी धर्म अगर होगी तो आदिवासी उन्हीं लोगों को कहा गया है जो जाति के आधार पर पिछले जनगणना में की गई tribal को, शेड्यूल्ड tribal को आदिवासी जनजाति कहा गया है। अब उन लोगों की नाम से धर्म कहा जाए तो जाहिर सी बात है बहुत सारे आदिवासी उस आदिवासी कैटेगरी में रखा हुआ है, गिना हुआ है। आपने देखा और आप देख रहे हैं बहुत सारे आदिवासी। तो उन लोगों अगर आदिवासी धर्म कहा जाए तो उन सारे समुदाय भी उस धर्म पे गिना जाएगा, रखा जाएगा। अब बात करते हैं सरना धर्म की। सरना धर्म भी 32 जनजाति द्वारा मांग को लेकर के सरना धर्म कोड मांगने की प्रशंसा केंद्र में पारित करने की अनुशंसा राज्य सरकार को देने की बात कर रहे हैं सब कोई मिलके। ऐसा स्थिति में सरना धर्म लागू होगी तो देखा जाता है आदिवासियों का धर्म सरना धर्म है और आदिवासी प्रकृति को पूजते हैं, प्रकृति को भगवान मानते हैं। बहुत सारे धर्म में देखा जाता है कि इंसान से इंसान जुड़ा हुआ है, इंसान को पूजते हैं बहुत सारे धर्म में। जैसा देखते हैं हिंदू धर्म को उठा के देखते हैं, हिंदू धर्म में राम भगवान, पार्वती माँ, कृष्ण जो भी उन लोग को भगवान मानते हैं और वो लोग इंसान उसका पिताजी पिताजी उसकी परंपरा पर आधारित घटनाएं व्यवस्था में शास्त्र में लिखा गया है, ग्रंथ में लिखा गया है। आज उन्हीं लोगों को उसके अनुयायी पूजा करते हैं। और हाँ, जो राम भगवान माना जाता है उसकी कर्म कंठ जो भी अपनी जिंदगी पे किए गए घटनाओं पर आधारित ही उसके अनुयायी उस पर चलने की कोशिश करते हैं, आराधना करने की कोशिश करते हैं। जो किए गए घटनाओं पर आधारित और उसको आधार मान के ही जीते हैं, जगते हैं, मारते हैं और उससे ही मोटिवेट होके अपनी जिंदगी को जीते हैं। ईसाई में देखते हैं यीशु मसीह जीसस क्राइस्ट को अपना पिता खुदा मानता है और वो जो किया, वो जो अपने जिंदगी पे किया, ऐसे घटनाओं पर आधारित ही उसके अनुयायी जीने की कोशिश करते हैं और उस शस्त्र ग्रंथ के अनुसार वो लोग अपनी जिंदगी को जीने की कोशिश करते हैं। जब बात होती है आदिवासी प्रकृति पूजक की, और आदिवासी प्रकृति पूजक पेड़ पौधे नदी नाला को अपना भगवान मानता है, मानने के लिए, पूजने के लिए पूजता है। अब बात होती है उसकी ग्रंथ की, उसकी लेखा जोखा की, उसकी विधि व्यवस्था की। अगर आप उसकी विधि व्यवस्था पर नज़र डालोगे तो बत्तीस जनजाति में अलग अलग तरीका से पूजा अर्चना करते हैं अपनी परंपरा के अनुसार, अलग अलग। जरूरी नहीं है कि ऐसा ही पूजा करना, ये व्यवस्था में लिखा नहीं गया है। और हाँ, प्रकृति पूजक को, नेचुरल को खुदा मानने के लिए ये कहीं लिखा हुआ नहीं है कि आप यही पेड़ ही पूजा कीजिए, यही पौधे ही पूजा कीजिए, यही नदी, यही इसी जगह ही पूजा करो, ऐसा निश्चित जगह पे नहीं है। आपने देखा निश्चित जगह, ऐसा जगह कहीं नहीं पाया गया है कि इसी जगह को ही पूजा करना चाहिए, इसी जगह को ही प्रार्थना करना चाहिए, यही पेड़ को ही पूजा करना चाहिए, इसी जगह को ही देवता मानना चाहिए। ये कंपलसरी जरूरी उस व्यवस्था की ग्रंथ में लिखी नहीं गई है, जिसे आदिवासी प्रकृति पूजक कहते हैं। अब बात होती है केंद्र सरकार, अब बात होती है राज्य सरकार केंद्र सरकार को भेजेगी तो बिल पास होगी या नहीं, क्योंकि आदिवासी संगठन अपनी धर्म कोड, अपनी पहचान के लिए एकजुट हो चुके हैं। ऐसा स्थिति में केंद्र सरकार पारित करेगी ही नहीं, ये सोचने वाली और जानने वाली बात है। जब देखते हैं हमारा वीडियो में एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया कि अगर केंद्र सरकार चाहेगा तो धर्म कोड लागू हो सकती है, ऐसा कमेंट किया। लेकिन मेरा जवाब आया था, मैंने जवाब दिया कि केंद्र सरकार के पास अधिकार नहीं है कि अपनी धर्म पारित करने की शक्ति ही नहीं है। कैसा? उसने कमेंट किया कि केंद्र सरकार चाहेगा तो धर्म पारित कर सकती है। मैंने मान लिया, ठीक है, केंद्र सरकार चाहेगा तो धर्म पारित कर सकती है, लेकिन हमारे इंडिया में, हमारा भारत देश में धर्म निरपेक्ष घोषित हुआ है। अब इस संविधान को, इस अनुच्छेद को सबसे पहले आपको बदलना पड़ेगा। हमारा इंडिया में धर्म निरपेक्ष घोषित हुआ है, आपको इससे पहले बदलना पड़ेगा। हमारे इंडिया में जो कानून व्यवस्था बनाई गई है, उस कानून को सबसे पहले उस व्यवस्था को बदलना पड़ेगा। सबसे पहले कानून की बिल को पास करनी होगी कि हमारे देश में धर्म पारित करने की शक्ति होनी चाहिए। सबसे पहले ये करनी होगी, तभी तो केंद्र सरकार पारित करेगी। नहीं तो बहुत सारे देश पे अलग-अलग धर्म माने जाते हैं, लेकिन हमारे झारखंड, हमारे देश में, भारत देश में मेरे ख्याल से लगता है केंद्र सरकार के पास पारित करने की शक्ति नहीं है। सबसे पहले संविधान के कानून अनुच्छेद को पारित करना होगा कि धर्म कुलम, धर्म व्यवस्था को पारित करने के लिए, क्योंकि सबसे पहले ही हमारे इंडिया पे धर्म निरपेक्ष देश घोषित हो चुका है। अब वो धर्म निरपेक्ष देश को कैसे बदल सकता और धर्म कोड, आदिवासियों की धर्म कोड लागू हो सकती है? ये हमें सोचने वाली बात और समझने वाली बात है, क्योंकि हमारे प्रतंत्र लोकतंत्र में किसी भी धर्म को मानने का अधिकार है, कहीं भी रहने का अधिकार है। हमारा देश इंडिया धर्म निरपेक्ष देश घोषित हो चुका है और इसीलिए ही हम 15 अगस्त, 26 जनवरी जैसे गणतंत्र दिवस, स्वतंत्र दिवस को राष्ट्रीय दिवस के रूप में हम मनाते हैं। स्वतंत्र हो गए हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस का मतलब यही है कि हम धर्म निरपेक्ष देश में रहते हैं। तो मैं केंद्र सरकार से मैं जानना चाहता हूं कि सबसे पहले केंद्र सरकार को धर्म पारित, धर्म निर्माण करने के लिए सबसे पहले कानून को पारित करना होगा। सबसे पहले कानून को पारित करना होगा, तब जाके ही आदिवासियों की धर्म मिल सकती है, वरना हमारा देश धर्म निरपेक्ष देश घोषित हो चुका है। अब बात करते हैं कि आदिवासी प्रकृति पूजक मानते हैं, तो दूसरा धर्म में देखा जाता है कि आदिवासी जिसे पूजते हैं उसे की गई घटनाओं पर आधारित, लिखी गई कथाओं पर आधारित ही उसकी अनुयायी जीते हैं। तो मैं जानना चाहता हूं 1500 करोड़ आदिवासी से पेड़ पौधा नेचुरल जैसे प्रकृति आपने कहा है, वो ऐसे व्यवस्था, ऐसे इतिहास कैसे बनाया है जिसे इंसान को जीने में अपनी उस पद्धति से जीने से इंसान की जीविका को एक नई दिशा पे ले जा सके। ऐसा पेड़ पौधे, ऐसे प्रकृति कब बनाया है, कहाँ बनाया है, मैं जानना चाहता हूँ। जहाँ तक देखते हैं, जहाँ तक देखते हैं कि आदिवासी कोई भी धर्म उसकी घटनाओं पर आधारित जीते हैं। महाभारत के आधारित जीसस क्राइस्ट जो भी अपनी किए गए घटनाओं पर आधारित, लेकिन प्रकृति पूज करने वाले, प्रकृति को भगवान मानने वाले, प्रकृति नेचर की ऐसी कौन सी व्यवस्था बनाई है जिससे इंसान को उस व्यवस्था पे चल के एक नई दिशा पे जीने की सहमति, जीने की कला सीख सके। ये हमारी जानकारी होने की बहुत जरूरत है और देखने वाली बात है कि कल की तारीख में बच्चे किस पेड़ से अपनी जिंदगी को जीने की कला को सीखेंगे, कौन सी पेड़ से, साहल से, कड़मा से, या कौन सी ऐसे पेड़ से, महुआ से, बरगद से, कौन सी पेड़ से जिंदगी जीने की कला इंसान को सीख सकती है, ये हमें देखने वाली बात है। कल की तारीख में उस इंसान के उस समुदाय को चाहिए मोटिवेट, ताकि उस धर्म के प्रति जागरूक रह सके। जहाँ तक देखा जाता है कि प्रकृति नेचुरल, एक हम मानव प्राणी इंसान नेचुरल पे रहते हैं, बल्कि नेचुरल में रहते हैं, हम नेचुरल से नहीं सीखते हैं। आज तक अगर कोई इंसान नेचुरल से सीखा है, ये इंसान आदिवासी हो सकती है। आपने सही सुना, ये इंसान आदिवासी ही हो सकती है। मगर धर्म की बात की जाए तो जिसके अनुयायी उसी के अनुयायी, जिसे पूजते हैं, जिसे भगवान मानते हैं, उसी की कर्मकांड, उसी की व्यवस्था, उसी की धर्म ग्रंथ पर आधारित जीते हैं। लेकिन आदिवासी प्रकृति पूजक कहा जाता है, उसके पास कोई धर्म ग्रंथ, कोई व्यवस्था नहीं है। आज पूजा बत्तीस जनजाति में अलग अलग तरीका से अलग अलग जनजाति प्रति के अनुसार पूजा प्रार्थना अर्चना होती है। आज उसका कोई लेखा जोखा, कोई विधि व्यवस्था नहीं है। सब स्वतंत्रता है, आजादी है, स्वतंत्रता है, इसमें किसी तरह की कोई रूढ़िवादी नहीं है और इसीलिए आदिवासी को प्रकृति पूजक कहा जाता है। तो हमें जानने वाली ये बात है कि कल की तारीख में उसकी बच्चे, उस सरना समुदाय के बच्चे पेड़ पौधों को देखकर ही जिंदगी जीना सीखेंगे या फिर अपनी पूर्वज को देख करके या फिर किसको देख करके, ये आज हमें सोचने वाली बात है। लेकिन दूसरा धर्म में देखा जाता है जिससे पूछते हैं उसकी कर्मकांड, उसकी व्यवस्था, उसकी आधारित पर इंसान अपनी जिंदगी को जीता है। ऐसा कौन सा पेड़ इंसान को जीने लायक पद्धति व्यवस्था बनाया है, ये हमें देखने वाली बात है कि इंसान जीने के कसरत से, जीने की तरीका को, जीने की कला, ऐसा कौन सा प्रकृति, कौन सा पेड़, कौन सा नदी, कौन सा धरती इंसान जीने के पद्धति को बनाया, इंसान जीने के काबिलियत को सिखाया, जिससे वो पद्धति को देख के इंसान अपनी जिंदगी में अप्लाई कर सके और नया जिंदगी, नया सवेरा ला सके। हम रहते हैं, ऑक्सीजन सांस लेते हैं, ये हमारी जीने की पद्धति है, बल्कि इस जीने की पद्धति को हम प्रकृति नहीं सीख सकते। हम जानते हैं पानी से हमारी ऊर्जा मिलती है, सूर्य की प्रकाश से हमें ऊर्जा मिलती है, लेकिन इंसान जीने की पद्धति, जीने की कला, जिसे हमारी ज़िंदगी को जीने की कला की ज़रूरत है, वो चीज़ प्रकृति से हमें हमें नहीं मिलती है, पेड़ से हमें नहीं मिलती है, धरती से हमें नहीं मिलती है, सूरज से हमें नहीं मिलती है। उसके लिए हमें एक नई व्यवस्था देने वाला व्यवस्था चाहिए, जिसे हम अपनी ज़िंदगी को सजाएं संवारने में मददगार साबित हो सके। अब बात होती है ऐसे कर्मकांड आदिवासी की प्रथा, आदिवासी की सभ्यता में अगर देखा जाए तो कोई बंधन, कोई व्यवस्था दिखाई नहीं देता है। जहाँ तक आदिवासी की बात की जाए, इसीलिए देखने वाली बात है कि जब तक किसी व्यवस्था, किसी पुस्तक, किसी ग्रंथ पर आधारित नहीं होगी, वो समुदाय इधर उधर होती ही जाएगी। इसीलिए दूसरा धर्म में देखा जाता है, जहाँ व्यवस्था है उस धर्म समुदाय, उस लोग पूरी तरह से एकजुट हैं। आपने देखा, आपने सुना कि जिस समुदाय के लोग बंधन में रहते हैं, यानी कि व्यवस्था पे रहते हैं, उस समुदाय के लोगों की एकजुटता उभरती हुई आती है। ये बात तो सच है, लेकिन प्रकृति पूजा करने वाले समुदाय में किसी तरह का कोई लेखा जोखा नहीं है। तो ऐसे स्थिति में कल की तारीख में बच्चों की भविष्य पर क्या असर पड़ सकती है, ये हमें देखने वाली और समझने वाली बात है कि किसी धर्म को आधार बना रहे, मतलब जिसे हम भगवान की तरह पूजेंगे, जिसे हम उसकी अनुयायी माने जाएंगे, उसको देख करके हम अपनी ज़िंदगी पे अप्लाई करने वाले हैं। इसीलिए जहाँ तक बात होती है कि हमारा देश धर्मनिरपेक्ष घोषित हुआ है, ये बात संविधान के अनुच्छेद में लिखा गया है और धर्म को पारित करने के लिए या फिर किसी के लिए भी धर्म को मानने के लिए, बनाने के लिए सबसे पहले अनुच्छेद को बदलना पड़ेगा या फिर नया तरीका से अनुच्छेद को लागू करना होगा, नहीं तो हमारा देश धर्मनिरपेक्ष देश घोषित हुआ है। तो ये जानकारी आपको कैसा लगा Ubharta Jharkhand में, ऐसा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ और फिर मैं आऊँगा। तब तक के लिए जोहार झारखंड, आज देखेंगे कल। नमस्कार।